पुलिस का नाम सुनते ही हाथ पैर फूल जाते हैं अगर कभी पुलिस के चकर में पढ़ गए तो ये समझ नहीं आता कि क्या करें क्या ना करें लेकिन डरने की जरूरत नहीं है दंड प्रक्रिय सहिंता याने की CRPC ने आपको कुछ अधिकार दिये हैं जब पुलिस आप पर कारवाई करने आए तो आप इन अधिकारों का प्रयोग कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको वो कौन-कौन से अधिकार मिले हैं जिसका प्योग आप पुलिस या कारवाई के वक्त कर सकते हैं आईए जानते हैं कुछ अधिकार जो कानून ने देश के हर नागरिक को दिये हैं। जब पुलिस आपको गिरफतार करने आये तो CRPC की धारा 50 के अनुसार आपको यह अधिकार दिया गया है कि आप पुलिस से अपनी गिरफतारी का कारण पूछ सकें। और पुलिस को यह कारण बताना भी पड़ेगा। आपको गिरफतार करने के लिए जो पुलिस अधिकारी आया है उनका वर्दी में होना आविशक है। साथ ही उनकी वर्दी पर उनका नेम प्लेट भी होना चाहिए और उस पर साफ साफ शब्दों में पुलिस अधिकारी का नाम लिखा होना चाहिए। CRPC की धारा 51A के मताबिक गिरफतार की व्यक्ति को अधिकार होता है कि वो अपनी गिरफतारी की जानकारी अपने परिवार को दे सके। अगर वो देने में असमर्थ है तो पुलिस को खुद उसके परिवार को जानकारी देनी होगी। CRPC की धारा 41 B के अनुसार पुलिस को एक अरेस्ट मेमो तियार करना होता है जिसमें गिरफ़तार करने वाले पुलिस अधीकारी की रैंक, गिरफ़तार करने का टाइम और पुलिस अधीकारी के अतिरिक्त मा मौजूद प्रतेक्ष दर्शी के भी हस्ताक्षर होते हैं इस मेमो म करने का फायदा ये है कि अगर आपके शरीड में कोई चोट नहीं है तो कस्टेडी में अगर आपको कोई चोट लगती है तो उसकी जिम्मेदारी पुलिस की होगी पर यह आपके पास फुलिस के खिलाप एक सब्वूत होगा कानून के मुताबिक गिरफ्तार किये वक्ति की हर 44 गंटे बाद मेडिकल जाँज कर आई जाने चाहिए. अगर कोई अपराद गम्बीर नहीं है to गिरफतार किये जाने वाले व्यक्ति को गिरफतारी वारेंट देखने का अधिकार है लेकिन अगर अपराद गम्बीर है तो पुलिस बीना वारेंट भी गिरफतार कर सकती है भारतिये दंड सहीता ने महिलाओं को कुछ विशेश अधिकार दिये हैं CRPC की धारा 46 एक अनुसार किसी भी महिला को सूरज डूबने के बाद और सूरज निकलने से पहले गिरफतार नहीं किया जा सकता तेकिन अगर कभी ऐसी परिस्ति आई कि महिला को रात में ही गिरफतार करना होगा तो पुलिस को एरिया मजिस्ट्रेट से इजादत लेनी होगी CRPC की धारा 46 के मताबिक महिला को केवल महिला पुलिस कर्मी ही गिरफतार कर सकती है कोई पूरुष पुलिसकर में किसी महिला को हाथ नहीं लगा सकता CRPC धारा पच्पन एक के मुताबिक गिरफतार किये गये व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्त का ख्याल पुलिस को रखना होता है दंड सहीता के अलावा भार्तिय समिदान ने भी आपको कुछ मौलिक अधिकार दिये हैं अगर किसी व्यक्ति को गैर कानून ढंग से गिरफतार किया जाता है तो यह भार्तिय समिदान के अनुच्चेद 20, 21 और 22 में दिये गए मौलिक अधिकारों का हनन है सविधान के अनुछेद 20 के अनुसार एक व्यक्ति को एक अभिराद के लिए सिर्फ एक बार सजा होगी अपरादी को अपराद करते वक्त जो कानून है उसी के हिसाब से सजा मिलेगी अपराद करने के बाद अगर कोई नया कानून बना तो उसके हिसाब से सदान नहीं हो सकती पुलिस किसी भी व्यक्ति को खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाद दिन नहीं कर सकती सविधान के अनुछेद 21 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंतरता से वंचित नहीं किया जा सकता पहली हिरासत में लेने का कारण बताना होगा दूसरी 24 गंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा और तीसरी गिरफतार व्यक्ती को अपनी पसंद का वकील चुनने का अधिकार होगा अगर यह अधिकार आपको पता हो तो कोई भी आपको गैरकारों धन से गिरफतार नहीं कर सकता इसलिए अपने इन अधिकारों के बारे में जान ले और याद रखे